तुम्ही विश्व तरता तुम्ही विश्व जोती में ए प्राहन भरता तुम्ही काल के काल हो चक्रदारे स्वेकारो स्वयम बंधना अब हमारे करना काल करना करना स्वेकार कि अधनने उसने करना तुम्ही वे हमारे तुम्ही विवफ़ करना प्याओ झाल अजस्ट झाल कर भोग से व fountain आार सी य दोला जे गूरमें है हमाशना की और औरण हैं जाओा हुआ हाग都ब फैराय साे आर से रखोली Wade कर वाकि का उबरोया हना ख़ तरया हुआ हो झाल प्टेध रख्ड़ का वा कर सक को हमान पतल का भख़ो एक घरती है एक एक गन एक मन मेरा एक है लगन ओ सघन एक घरती है एक है गन एक मन मेरा एक है लगन ओ सघन जितनी उंबर में है तारी सागर में रतन जितनी न्यारी मेरे नैनों में युतने तेरे सा पन वो सगन एक धर्ती है एक है गगन एक मन मेरा एक है लगन वो सगन ओ चन्दा तोरी मैं हुचकोरी जनम जनम का नाता ओ चन्दा तोरी मैं हुचकोरी जनम जनम का नाता प्यार हमारा रोग सगन में तारों के दी चलाता ओ इन तारों में चमके मन की यगन वो सगन एक धर्ती है एक है गगन एक मन मेरा एक है लगन वो सगन चाहे तोटे जीवन बीना चाहे तोटे तार्थिया लेकिन कभी न तोटे मन की मजर मजर जूका तिया पापिया छूते गा यपना ये बंधन वो सगन एक धर्ती है एक है गगन एक मन मेरा एक है लगन वो सगन वहवा वहवा क्या कहने है क्या कहने है तुम्हे कोयल कहूं मैना कहूं या तान सेन की बेटी कहूं मेरा नाम लता है तभी तुम उसकराट के फूल जड़ रहे हैं वहवा बिल्कुल काली नागन जैसी है तुम्हारी चूटी फर्क सिर्फ इतना है कि उसे देखकर ढ़र लगता है और इसे देखकर प्यार उमर बस बस रहने दो बनाना तो कोई तुम से सीखे कभी चूटी की तारीफ और कभी आवाज की तारीफ यह तारीफ नहीं रानी दिल की आवाज है सच क्याता हूं लता तुम्हारी आवाज मेरे लिए संगी बन गई है कितनी मीठी है तुम्हारी आवाज ये हैं मिठे आवाज ये आवाज नहीं फर्मान है फर्मान बाक्षा को की नंगी ये पैर दौना पड़ता है इसे सुनका जाहुको में हुजूले वाला मेरी रानी वो भूख लगी है बंदा लाचार है हुजूर अच्छा लो तुम इसे रखो मैं तुमर ये पैसे चाय बना देते हुजू चछी बेची हम दफ्टल श्याए हैं इजाज़त हो तो कप्ले बदल ले तुम जोना चुपचाप लेजा पाले में वाव वाव बद बद फिर शुरू कर दिया मामा वरे ऐसो ने तेरी आंखो में खाल का बना रहे है है चला अपने मा के पास ओ आरे दूते का अरुपय मिला रहे हैं तो क्या करूँ अपनी इस बला को मैं चाय बना लेता हम बस इतने महें तंग आ गए तुम उठो तो क्यों शेशी अपनी बाबुजी पनी चाय नी बनाने दो अरे बाबुजी खुद चाय बना लेंगे आहां देखो शेशी तुम्हारे बाबुजी चाय बना रहे हैं देखो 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 अरे चुपो गई मैं कौन से काटे चुपो रहा था तेरे बच्चे को बहलाने के लिए आरत का दिल चाहिए चाय बनाने के लिए भी आरत के याद चाहिए सच तो है लो समालो इसे और लोही की तरह वांक दी अच्छे चलो, जल्दी जल्दी चाय पीलो हमारी मुन्नी रानी का हुकम है कि आज गुमने जाना होगा मुन्नी गुमने जाएगी मेली मुन्नी तो गुमने जाएगी ऐ बाबुजी, मेली मुन्नी तो गुमने हच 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 कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ है ओ देखो तुम्हरे बाब मी आ गए हाहा अब हमारी शची बंबबबई की सैर करेगी क्या मतलब बंबइ दबादला हो गया है मेरा सच कितना अच्छ हुआ कितने दूनों से मेरे खाहिश थी कि मैं बंबबबई देखौ अब हमाली सची बंबई की सैर करेगी, समंदल देखेगी, जहास पर बेठेगी, चौपाटी की सैर करेगी क्यों जी? ये चौपाटी क्या है बंबई में? लोगों की जेप को चौपट करने वाली जगह भेल पूरी वाला, पापड़ वाला, कुलफी कुलफी मलाई का बर्य, मुंभली का होला, खाने वाला भोला, अरे मज़ेदार होला, अरे बालूरेट की मुंभली, गरमा गरम खाओ, चंपी चंपी, तेलोमाली, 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 त पताना तो भूली गया यह क्या है? चछी बिटिया के लिए लॉकेट है कैसा है? बहुत सुन्दर है यह भी सुन्दर है पहने वाली भी सुन्दर है और इसके अंदर क्यों कैसी रही? बहुत अच्छा किया यह अरे अपने दिमाग की करामात है ले बटी पहनो बहुत बहुत कितना अच्छा बच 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 ओ शेखर भूशन मालूम होता है अब अंदर आजा मैं काम कर रहा हूँ नमस्ते भावी यह काम हो रहा है आई भावी नमस्ते बैचो नकामी भूशन तुम्हे खुशकबरी सुनाओ अगले मैने की 20 तारीक को मैं भी बंबई जा रहा हूँ क्यों तब आदला हो गया है ना इंका तो खूब गुदरेगी जो मिलवाजेंगे जीवाने दूख यूं काॉ लिए आओ कंप परो आपने साथ की अभूवाजेंगे जांगे अरे तु बैटला यार नहीं भाईया अभी मुझे दूसरी जे के जाना है मैं तो सिर्फ ये कहने आया था कि कल मेरी सालगेरा है और तुम दोनों को आना पड़ेगा और लता को गाना भी पड़ेगा ना बाबा तू मैं नहीं आओंगी आओगे कैसे नहीं घंसिट के ले जाओंगे घंसिट नहीं की ज़रूरत नहीं भावी हम तो सर के बल चले आएंगे और अगर ये नहीं काएगी तो हम गाएँगे प्रामिस आओजी अख्या रखाद भूलना नहीं शाम को साथ बजी कहो तो सबेरी चले है ने ने सुबह आने के दरूत नहीं शाम को साथ बजे अचा चा चा बगाता क्यों है कितने बेर कर दी तुमने साथ बजय कहा था ना पुशन में हाँ हाँ याद मुझे वो ओफिस में जरूरी काम हो गया तुम तो तयार हो जाओ मैं तो बिल्कुद तयार हूँ तुम मैं भी अभी तयार होता हूँ दुलारी आई बभुजी क्या है बभुजी अरे इतने जल्दे सुगे शिशी सारा दिन खेलती जो रही है मैंने कहा शिशी तो सो गई है अब तुम ही चले जाओ कामनी से मेरी तरफ से मौफी मांग लेना ने ये कैसे हो सकता है तुमें चलना ही चाहिए ने तो लोग बुरा मान जाएंगे ऐसा करो शिशी कोई नहीं रहना तो अदुलारी उसके पास रहेंगे हाँ बेवजी आप बे फिकरी से चले जाएं मैं इसे संबाल दूगी अच्छा तो तुम इसके पास ही रहना हम लोग जल्दी वापस आ जाएंगे और हमारे आने के बाद ही घर जाना बाद अच्छा चलिए अच्छा बेवजी दुलारी ए दुलारी आई रामी अरी जल्दी आना अरे क्यों इतना शोर मचाती है अंदर बच्छे सो रही है क्या घर जाने का इरादा ले अरे जाना तो है लेकिन थोड़े देर बाद क्यों माल्किन दावत में गई है बच्छे सो गई थी मेरे पास छोड़ गई है आना बै इकठे घर चलेंगे तो चाल गली के बार पूजा हो रही है थोड़ा परशातो ले अरे ना भर तूजा बच्छिया के लिए अरी चालना भार से दर्वाजा बंद कर देना अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे अरी चालना क्या नख्रे करती है आप लोग घर खामोश आई अरुखत आप कलव आप लोगों को एक गाना सुने अबैजा राखने का बाद कोई गाना नहीं काता अब आप लोग कहिए कह खाना वाना नीहों भाणा सुननाना है, मैं एस नहीं झानावाना हम भाजा है ! बैक स्प्राइड आयो ! भाजी धया सावित खूप लागों को और हो सी तो कि यॿट MIN जी जाने। और प्रवा कहसु धूटक। गहीं, मुझे लूटक। बस ले तिकड़म बाजी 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 मिया राजी बीवी राजी क्या करेगा काजी तिकड़म बाजी तिकड़म बाजी ऐसे तो ये दुनिया बाबू आघवा जल मट्टी है सीधे सादे भोदू बनते खाते फिरते टाक कर चलते पुर्जे चट्वट चाटे दूद मलाई शाक कर चुरी बगल में मुख में राम क्या केने वाजी वाजी तिकडंबाग इसकी पगड़ी उसके सर पे दुनिया गो रगधन्दा गुरु घंटाल सभी से कहते जबटके डालो फंदा नम्मक मिर्ची गरम मसाला कपड़े वाला जूते वाला तम्मे है गळबल खुटाला तूद में पानी दवा में पानी सम्में रगणम रगणा कमरा है तो पगड़ी और पगड़ी है तो पगड़ा हाँ पंजा छक्का तता अठा पैते की है लट्थम लट्था पैता बनाए बैया बाबी चाची और चाचाची घंबाग जेव में जब कलदार हो बंगला मुठर कार हो चोर्विसापु कार हो दुनिया कुल्जार हो अरे जे में जब कलदा रहो, बंगला मोटर का रहो, जोर विता हूं का रहो, दुनिया गुलदा रहो, भैशो थारे पाशो ए तो राणी बोले आवो, आवो, तमारी तमें हमारा राशा माटे शर्मावो एक आख से बोले ना जी, एक आख से अहाँ जी तिकडंबा श्रमाजरा बोले ना जी नुम्या रादी बीवी राजी, क्या करेगा खाजी, तिकडंबाजी, तिकडंबाजी, तिकडंबाजी अघाओ THAT से थारे अहाँ कि या खिरे बोला बोला खुर दोा जोड़ जुआ टे जूट, चुट जुट वास, जुट जब झागा लोगाई जुट जूए जुट जटाः जुट जटाः और खचके भाणके लादोग का। जजिआ जजगाd! उजगगestab जड़ को! बढ़के लडेँ Владime involved लताव, लताव, लताव! तुम तुम जो रहे हो? रोमत मैं सुहाग परी मातर सी जारी जी तुम्हारे चर्णों में सुख से बर रही है लेकि मुझे इसकी चित्ता है मैं शादी नहीं करूँगा लता तुम शादी जरूर कर लेना लेकि नहीं वाद मेरी बच्ची से एक ऐससे लोग करेगी लता, मैं शादी नहीं करूँगा मेरी बच्ची का ख्याल सुक्ता तुम्हार जरूर मेरी सारी खुशी चली गए सब सुक्लूट गया मेरा जोमत मेरे बच्चे, जोमत इस शुर के आगए किसी की नहीं चलती सबर कर कैसे सबर करूँ माजी मुसीभदों का पाहर जो डूट पड़ा मुझ पर अब नौकरी करूँगा या इसे समादूगा तु इसकी शिकर न कर देता मैं इसे गाऊँ अपने साथ से जाऊँगी तु अपनी नौकरी समाद मगान मिलने पर हमें लिख देना बंबई जाना होगा हाँ माजी कितने खुश हो रही थी बंबई देखने के लिए भगवान का घर जो देखना था उसे फिर बंबई कैसे जाती जो भगवान की मरती कब जाना होगा वीस तारीको अच्या पनाव मुनी को मुझे देता मैं समान लोंगई बेटा इसाई यह हमारी लता की आखरी निशानी है इस पिचारी के किस्मत में मा का सुख नहीं था शेकर के लिए तो बहुत मुश्किल हो गया इसके लिए बहुत फिकर करता था और फिरू परसलोकरी का सवाल इसलिए मैं साथने साथ में आई यह तो तुमने बहुत अच्छा किया कैसा था कि भूशर के यहां ठहरूँगा मकान मिलने पर हमें सबर कर देगा अगवानों से यह दुखतान करने की शक्ती दे मेरी बच्ची मेरी पिच्ची मेरी पिच्ची अच्छा बाबा मेरे हाथ से का और जिस दुमना अगर कभी न हुई तो अगर घुकी रहना चल मैंना किसे खती लिख रहे हो तुहारे पिच्ची को क्या लिख रहे हो लिख रहा हूं के शशिय बहुत बड़ी हो गई है इसलिए जल्दी से उसे अपने पास बिला लो मेरी पिता जी यहां कि नहीं आते आएंगे बेटा वो जुरूर आएंगे इसलिए तो खत लिख रहा हूं अच्छा अब तुम हिलना नहीं मुझे लिखने दो अरे भाई नाश्ता चंदा हो रहा है इसका खता तरह आंबे तो सुनें आया भाई आया कवाई खैरियत तो है ना अरे भाई शर्षी की नानी का खताया है लिखती है शर्षी बड़ी हो गई है उसकी पढ़ाई के इंतजाम गाव में नहीं हो सकता मैं सोचता हूं शर्षी को यहीं बुलवा लो इसमें सोचने के क्या बात है फारन बलवा लो अब तो मैं उससे पहचान भी नहीं सखूंगा चार साल हो गए शर्षी को देखे यह बंबे शहरी कुछ अजीब है जो भी यहां आया यहीं का हो रहा भाई अब तो कहीं मकान दिलवा ही दो फिर वह बात यहां कोई तकलीफ है तुझे? तकलीफ की बात नहीं शशी को और उसके नाना नानी को यहीं बुलाने का वीचार है तो बुला लो उनको मकान की क्या जरूरत है? जरूरत क्यों नहीं भाभी जब अकेला था तो अब अलग बात थी लेकिन अब सब का यहार रहना बड़ा मुश्चिल है बंबय में सब कुछ मिल सकता है लेकिन मकान का मिलना मुश्चिल है अरे हाँ, राधा किशन महल में एक ब्लाक है लेकिन यार वो आदमी बड़ा संखी मालूम होता है फिर भी चलके कोशिश करते हैं राधा किशंग महल कमारे और रंडवे के लिए जगा नहीं ये कैसे हो सकता है अरे इसने तो साफ लिख रखा है फिर क्या फायदा बात करने का चल अरे तू ठेना यार मैं सब बात कर लूँगा तू का घबराता चल अंदर चल तू पहले चल कौन है जी राधा किशंग जी भाबी कोई आये है कौन आये है कौन हो जी तू मेरा नाम है भूजन भूजन अर इनका जी इनका शेखर भूजन अर शेखर कौन शेखर कौन भूजन कहां से आये है जी यही से आये है राधा किशंग जी है नहीं भाईया तो नहीं है मैं हूँ भाबी है कुछ उपर है क्या क्या काम है जी हमें राधा किशंग जी से कुछ काम है तो उने से पूछ लेने कहा गए हैं, चर यह शोदरा क्या है? यह मकान क्या है, पागल खाना है यह तो अरे मैं कहता हूँ, बंबरी में तो पागल खाले में भी यह गह नहीं मिलती जैसा भी मिले ले लो, बाद में देखें, उसमें नहीं नहीं काम चला तुमामी तो यहीं हो, बस जाई रहे हैं, कहां जाता हूँ, बैट जाओ कुरसे पर अरे जानना पच्छन बड़ी खाला सना, बड़ी आदी कुरसी लेगे हैं बड़ी आए, अच्छे वादा, तुम्हें इखार हूँ हाँ, खेर यह चालते तो फागो नहीं है, अरे घवरा तक आए उसमें जाए, एक मिलेट तो तुम्हें लो, बैट जाओ इज़रे पर हाँ, मेरी खाथी है न, वो तरह पागल, जी हाँ जाओ आने से रस्टे बिक रही है, ना जाने किस फागल में तेंख दिया इतना बड़ा खागल अले वो आगा भया, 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 भया क्या है? भया वो आई रहा वो काउन, वो, वो, वो काउन? शेकर भूजर केसा जराया आए नमस्ते नमस्ते, पढ़ना आता है? आता है? तो फिर पढ़ो, क्या लेखा है? आते जाते दर्वाजा बंद करो फिर क्यों नहीं किया बंद दर्वाजा? जी, भूल हो गई, माफ कर दीजिए समझदार आदमी भूल नहीं करते, बोलो, क्या काम है? जी, इन साब को मकान की दुरूरत है शादी शुदाओ? जी, शादी, जी, होने वाली है शादी रही हुए? तो चुपए! ये बोर्ड नहीं पढ़ा रंडु एर क्वारे के लिए इस मकान में जगह नहीं है लेकिन इनकी शादी तो तीन महीने बाद हो ही रही है तो फिर तीन महीने बाद ही मकान ले लेना लेकिन तीन महीने का किराया तो ले लीजी पेशगी है? तीन महीने का किराया? पेशगी? अगर आप कहें तो हम साल भर का देते आदमी समझदार मालूम होते हो साल भर का किराया दे दो और चाहो तो कली मकार में आ जाओ पर हाँ तीन महिने के बाद और अवरत घर में आ जानी चाहिए भगवान ने चाहत इससे पहले आ जाएगी तो फिर और भी अच्छा है मेरे कुछ रूल याने काइदे हैं हमें समंदूर है किराया 40 रुपए दस बजे बती बंद नल पर कपड़े धोना मना सफाई का ख्याल कोले का इस्सेमार तुम क्यों लकड़ी जलाते हो मैं मकान माली की चाहे लकड़ी जलाओं चाहे घर में आग लगाओं किराय दारों के साब में चबड़ चबड़ मत कर जा अंदर जा पर अभी तो आए थी अंदर से तो बाहर जा ना बाहर ने जोग न अंदर जाओंग हाँ सा तो फिर मन्जूर है मन्जूर है आइजिए तो फिर मकाम देख लेज़ी आई आई थर्शिफ लाइज ये है बतार, ये बैठने का कमरा, इधर आई, ये है रसोई खर, अंजीत ही आप अपनी ले आई, इधर आई, ये है सोने का कमरा, देखिए, देखिए, ये आवाद, पास में पहाड उडाते हैं, दिन में दो बाद, दोबेर के खाने के बाद, और शाम के खाने से पहले, कोई बाद नहीं, हाजमे के लिए चीज़े को, हादर पड़ जाती है, पेश की दीजी न, ओ, ये जिरा, दो सरोपे हैं, लीजे, ओ, पैसे, माया, अपना काम तो हो गया, ओ, माया, आती हूँ, क्या है, ये मेरी धरम पत्मी, माया, और ये हमारे नए किरायदार, बड़े भले आदमी, मालूम है, मालूम है, अरे हाँ, अभी अभी तो आये थे, ओ, लो, ये रुपए संभाल कर रख दो, ये शोद्रा, ये रद्ती रद्ती घर में रख दी जो, और ये अरे, तु अभी तक खड़ेगे, जा, रख दे इसे, जा, जाते हैं, हाँ साब, तो कब आएंगे आप, जी बस ये दो चार दिन में आ जाएंगे, बस आई जाएएगा, नहीं तो फिर मैं किसी और को दे नूँगा, बहुत से लोग मेरे पीछे पढ़ने, एक धर्ती है, एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, ओ गगन एक धर्ती है, एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, ओ सजन ओ, चन्दा तोरी मैं हुचकोरी, जनम जनम का नाता ओ, चन्दा तोरी मैं हुचकोरी, जनम जनम का नाता त्यार हमारा जो सगन में तारों के दी चलाता आ, इन तारों में चमके मन की यगन, ओ सजन एक धर्ती है, एक है गगन, एक मन मेरा एक है लगन, ओ सजन चाहे तूटे जीवन बीना, चाहे तूटे तार्भिया, एक धर्ती है, एक है गगन यह लता की आवाज नहीं, तेरे मन की आवाज थी, खामखा वहम हो गया तुझे वहम नहीं भूशन, मजबक जाग रहा था, किताब पढ़ रहा था, बिलकुल वही आवाज, वही दर्द, वही गीत मेरा ख्याल है उस वैचारी की रूप भटक रही है, दूशन, वह मुसे बहुत प्यार करती थी, उसका प्यार तो उसके साथ चला गया, यह तेरा प्यार है जो उसकी आवाज बन कर तुझे सुनाई देता है, चार साल हो गए वैचारी को मरे हुए, अब कहां वो आवाज, क कुछ समझ में नहीं आता, इसमें समझने की क्या बात है, अपने दिल से वहम मिकाल दे और घर जाकर आरामा, जा अरी छोड़ना, जाने भी दे, लेकिन तहां जाएगे तुमारी बीबी, कहते थे के तीन महीने में शादी कर दूँगा, जी इसी इंतिजा में लगा हूँ, किस इंजाम में, किसी की बहु बेटी को बगाने के, यह आप क्या कह रहे है, आप मेरी शराफत पर भरोसा रचिए, तुमारी शराफत से मुझे अपनी बदमाशी पर ज औरे गुंडों पे छट्खे चुडा दिये मैंने, तुम तो हो किस खेप की बुली, क्या समझता ही है अपने आपको, बगेर फौसदारी की यह निकलेगा नहीं, पर मैं भी बेटा को इस मकान में क्या, बंबई में रहना भुला दूँगा, ओहो, क्या बात है, क्यों नहीं, देवान में जूट बोलकर मेरे मकान पर कब्जा कर लिया, कहता था, तीन महिने में चाथी हो जाएगी, कौन बेवकूर देगा इस बदमाश को अपनी लड़की, भाईया, सच मुझ बहुत बदमाश है, आंके फाथा कर देखता मेरी तरफ, यूँ, हैं, इसलिए की मुलत देकर आया था, पर अब तो ऐसे जलील आदमी को तीन मिनिट नी ठहरने दूगा, अरे सुनो तो, जब भी किसी से लड़ने जाता हूँ, पीछे से टूप देती है, फूट मुझ से, क्या कहना है, तुम तो पागल हुए हो, क्यों, यह शोदरा के लिए लड़का त तो कब हो, जब मैं उससे जगडा कराया, ओहो, तो क्या हुआ, मना अलो, जगडा करके खुशामत करना तुम्हे खुब आता है, तुमारी खुशामत करना खुब आता है, यह सब्की, अरे, खैर कोशिस करता हूँ, अगर शेखर मान गया, तो चट मंगनी और पट ब्या कर तूँगा, भया, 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 सुनो, जब मेरा ब्या होगा न, तो हम दोनों की पोटो इसी अखबार में चपका न, सारी दुनिया देखेगी, अरे, कभी तो अकल की बात किया कर, अगर शेखर को पता चल गया, तो बना-बनाया काम बिगड जाएगा, यह भगवान, अब तो इस पागल की फरियाज सुनने, कब तक बैठाए रखेगा इसी, अच्छा, मैं अभी शेखर से बात करके आता है, जड़ा ख्याल नहीं कौन किस काम जा रहा है, जट शीख दिया, जा एक गिलास पानी ला, शावाज शावाज, रहने दे पानी, दो हो गई शीखे, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, आए, आए, बैठिये, बैठिये, अब मैं होश में हूँ, मैं खामा खा तुम से शगणा, मुझे पता ही नहीं था, कि तुम इतने अच्छे और काम के आतमी हो, जी नहीं, घलत ही मेरी, दूसरा मकान मिलते ही सरा जाओंगा, मैं जाने दूग तब न, पाओ में महबदकी बेडिया डाल दूगा, रा मार यहीतो शंग्याने आया हूँ बरकुर्दार, बात यह है कि तुम्हारी भावी कह रही थी कंदे, पे नर्ग.. बरकुर्दार कुछ पागल सा मालू होता है करने तुम आपके जिगा, भूल हो गई क्यों शेखर बाबू, क्या बात है, तब ये तो ठीक है न, माप कीजिये, मैं जर आराम करना चारता हूँ, हाँ, जरूर आराम करो, लाओ सर दवादू, नहीं, महरबानी, किसमें महरबानी काएगी, अगर अपने अपनों के काम ना आएंगे, तो क्या किराय के आदमी काम मैं ये इकेलापन मुझे बहुत खटकता है, मैं तो मरना भी दोचार के साथ ही पसंद करता हूँ, क्यों, बीवी होती तो आती ना काम इस वक्त, कल से मैं ये शोद्रा को भेद दूँगा काम काज के लिए, अभी तो मैं ही तुमारा सर दबा देता हूँ, अभी तो मैं ही जरूरत हो तो कह दूँगा आपको, नमस्ते, शरलायमी, नहीं, आप जाएगे, अरे ये क्या, सौ बार कहा जब जरूरत ना हो बिजली मत जलाओ, मत जलाओ, पर कोई सुने तो, इन्हे बटन नीचे तो करना आता पर उपर करते दम निकलता, ये दिवाली मनाई जा रही है मेरा दिवाला निकालने को, अरे रे, ये क्या भूतों का घर है जो मंधेरे में बठे, ये गली की रोशनी क्या कम है, इसलिए तो कमैठी के मेंबर से कहके सामने खंबा लगवाया, आग लगे, कौडी-कौडी पर जान देते हो, जैसे सब कुछ छाती पर रखके ले पर तुम्हारा पेट पालने को तो सब कुछ चाहिए ना, अब चुपी करोगे या बात पर चुपी रहो भावी, भावी, बात सब पक्की हो गई, कक्की पक्की क्या बात बीच में ही रह गई, खैर वो तो हो जाएगा, ये शेकर मुझे कुछ पागल सा नजर आता है, तो मेरा सारा खांदान, आग लगे, मेरे खांदान तक पहुंचती है, चोटी खीज कर बाहर नकाले आलीजा, हाथ लगांके तो देख, खाई हाई जाएगे, अरे, ओहो महमले वालों को तो सूने दो, चल, तूजा, तुम भी क्या बच्चे के संग बच्चा बनती हो, जाओ द पाई हा, अब तो तू जा, तुम्हे भी आराम के बक्ती जग्रा करने की सूझती है, जग्रा मैं करती हूं, तुम्हारी बहन, नाराज रहिं, तूछी गाना तो सुना, खु Кool हो, तुम्हे भी तुम्हारे लिए खीर लाई हूँ, मैं नहीं कितनी रातें जाकर काटेगा, क्यों? इतने बड़े-बड़े बादाम, इतने बड़े-पिस्ते, इतने बड़े-बड़े किश्मिश जाली है इसमें, खाल न? मैं तो कपका नाश्ता कर चुका? तो क्या हुआ, थोड़ा सो और खालो न? बहिया ने मुझसे कहा, यह शोद्रा जाकर शेकर बाबो को खीर जा, मैं तुम्हारे लिए खीर लाई हूँ, खालना गरम-गरम, खालाँ इसा, एक काम करो, वहाँ टेबूल पर रख दो, फिर खालूँगा ठंदी हो जाएगी, लो खाले कैसी है? काम करो, मैं बाद में खालूँगा, तुम जाओ खा रहे न? क्या हुआ? यह खीर में शक्कर की जगह नमक डाल दिया नमक? क्या कह रहे हो? चक्के देखो खालूँगा भया, मैं शेकर को खीर दे आई अरे उसने खाई तो नहीं खाई भया, मिरे आखों के सामने खाई ठूटे करन, सब तो सब चौपट कर आई क्या बात है, भया क्या बात है, तुम आख तर्य दूद़ क्या रहा क्या कहा, शादी, शादी तो उसके फरिष्टे भी करेंगे, ने घर से बाहर नहीं निकाल दूँगा, ओहो, ओच्छे के घर तीतर, बाहर रखूं या भीतर, जब देखो मकान की धौस देते हो, अरे इसी धौस में आकर तुमारे बाप ने तुमारी शादी कर दी मेरे सां, मक शेकर बाबू कब आएंगे सहरा बान कर मेरे अमीर भाई के घर, चुप चुप लड़की होकर ऐसी बात करती है, चुप, क्यों क्या बुरी बात है, महिया देखो, मेरी शादी शेकर बाबू से हिकर नहीं हा, किसी दूसर से नहीं हा, वो ही तो कर रहा था, ये खीर खिलाने चुप कर, चुप कर, शेक हरती ही कर दूगा तेरी इसाली, चुप कर जाना, अरे उसी से कर दूगा चाली, रोती क्यों भूशन, इस लड़की की आवाज ने मेरे सीने में दबी हुई लटा की आद को भड़का दिया, बिल्कुल वही आवाज, वही हरकते हैं यार तो यह काम करना, फ़ले उसका पता निकाले, फिर उससे जान पहचान पैदा कर, उसके तो शादी कर ले नहीं भूशन, मैं लटा के प्रेम के लिए, शशी के सुप के लिए, किसी से भी शादी नहीं करना चाता तो तुम्हे उस लड़की का रास्ता देखने की क्या दरूरत, उसकी आवाज सुनने से क्या मतलब मैं उसका रास्ता नहीं देखता, वो मेरे मकान के पास से गुजरती है, उसकी आवाज में मुझे हाँ, वो तुम्हे पहले सुन चुका हूँ, तु एक काम कर, उसकी आवाज का रिकार्ड बनवा ले, और जब जी चाहे ग्राम फून पर सुन लिया कर, क्यों तो मजाग करता है या, और तु बकवास करता है, जब तुछको उस लड़की में लता नदर आती है, तो तु उस किससे शादी कल्य किस्सा खत्म हुआ, तु मेरी हालत को नहीं समझ सकता, अच्छा मैं जाता हूँ, हाँ, क्यों नहीं, उस लड़की का आने का वक्त हो रहा होगा, जब पानी-गरम करने का इरादा कर डहा हूँ, अजे शादी करने का इरादा करो, जवानी हमेशा नहीं रहती, पानी-गरम करना, चाय बनाना, नहटर के हाथ का खाना खाना, ये वे कोई जिम्दगी है, है, ये सिगरेट को पैगट सात लिया, खाली है, या Contra इनके बहुत अच्छे खिलोने बनाती है, विलायत में बड़ी मांग है ऐसे खिलोनों की विलायत में? आप सच मानिये, शेकर बाबू, यशोद्रा बड़ी कारीगर लड़की है, आपने देखा नहीं कभी अच्छा, आओ हम अंदर आ सकती हैं? हाँ, हाँ, तर्शीब लाइए आओ, उशा आईए, आईए ओहो, उशा देवी नमस्ते आज कैसे रास्ता भूल गई? भाई, नए लोगों में माया ममता ही नहीं रही माजी कैसी है? बिलकुल ठीक है बैठीना? जी, नहीं हमें जल्दी जाना है आज ये, शेखर बावु के यहां कैसे आना हुआ? हम लोग कॉलेज की बिल्दिंग के लिए एक नाटक खेल रहे है वाँ, उशा देवी मैं तुम्हारा नाटक जरूर देखूंगा पास दोगी ना पास क्यों? टिकेट खरीदने होंगे धर्म का काम है, बताइए कौन से दू, पांच के या दस के नहीं, उशा देवी रुपए मेरे पैदा कियो हुए बेटे हैं धर्म के लिए मैं पेटों को कुर्वान नहीं कर सकता बाद जरा बढ़ रही है, फिर आउंगा अच्छा नमस्ते, इन्हें दो 25-25 रुपए के टिकेट, दो हाँ आप तो लीजेगा न अच्छा लाइए, तीन टिकेट दस रुपए बाले दे दीजे लीजे ये नाटक में काम कर रही है, बहुत अच्छा नास्ती गाती है अच्छा, तब तो जरूर आउंगा शुक्री है भागे क्यों जा रही है ये ही आदमी था उतिन तभी इतनी तिर्षी निज़र से देख रहा था दरी तरफ लेकिन उशर, आदमी शरीफ मालम होता है अगर शरीफ होता तो मेरा पीछा क्यों करता तो तेरा क्या मतलब कोई बदमाश ही तेरा पीछा कर सकता है मुझे बदमाश है शरीफ से क्या मतलब उसे तो मतलब है देखा नहीं कि संदाज से का मैं जरूर आउंगा देख ले न, वो जरूर आएगा तुमारा डांस देख लेगा चला हटो, बाते में तो बी एसडी बी एम, ए म, पि ए जी बी, टी बी, कम, बी ए सग debates डिगरी लेकर बैठे हैं इसक परेंगा क्या आप सोचो जी प्रकंडो, प्रकंडो क्वाटर क्याम थे लेंगा थे न, खताने कर जो बनूंगे मैं तो किसी के घर की रानी पर तन मांजूं जड़ू लगाऊं और भरूं मैं पानी पर जब पढ़ने बैठूं मैं कोई कवीता कोई कहानी आके पीछी डो डो बच्चे करते मुझे दिवानी गम पद सानी गम पद सानी गम पद कभी समालू बच्चे कभी समालो आ्टागी लगेन मेरा जी घर में लगेन मेरा जी B.A.M.A.P.A.C.P.T.B. कॉम.B.A.C. दिगरी लेकर बैठे हैं सब करेंगे क्या आप सोचो जी सोचो जी मोलो जी डॉक्तर बन के हर रोगी को पहुचा हूं आरा नाम का नाम कमाऊंगी मैं और दाम के दाम चड़े जो बुखार तो लगाऊं पेनिसिलिन लगे चोट तो लगाऊं मैं तीजरोइडिन तू एनसिंपिनन और अरोमेसिन और किसी कुदू एबीसे विटेमिन सब कुछ करूंगे लेकिन करना पाऊंगे एक काम क्या जब करना पड़ेगा ओपरेशन चीर फाड के चांग देख देख ये समा भयान दरेगा मेरा जी दरेगा मेरा जी पी ए ए में पी ए से बी टी भी कॉम बी ए से दिगरी लेकर बैठे हैं सब करेंगे क्या अब सोचो जी सोचो जी बोलो जी हीराइन बनो फिल्मों के चम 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 ना चुगाओ हर दे के आँखों में बसूं मैं सब के दिल में समाओ कोई और्टग्राफ मागे कोई फोटग्राफ चाहे कोई पता मेरा पुझे कोई पिछे पिछे आए रुक जाए चलते रही मैं जिधर से आओं जाओं लेकिन लेकिन क्या लेकिन जब तक है ये जवानी एक श्टार कहलाओं कभी कदर ना जाने कोई तूटे तारों की है तूटे तारों की कैसी सोच में दूबे हो कर लो जो करना चाहो काम सभी अच्छे है जो तुम अपना फर्द निभाओं नारी से बनती है कूमे नारी से मिठती है आज तुमारे हाथों में है अपने देश की ना आज हमारे हाथों में है अपने देश की ना आज हमारे हाथों में है अपने देश की ना आज हमारे हाथों में है अपने देश की ना आज हमारे हाथों में है अपने देश की ना नमस्ते नमस्ते खलाब का नाच मुझे बहुत पसंदा रहा है बहुत बहुत शुक्रिये आप शायद यही पडोस में रहती हैं हाँ यही सामने गली के मूर पर अच्छा अगर आप जल्दी में नहों तो एक प्याला चाहिती दे जाईए जी नहीं फिर कभी है फिर कभी क्या इन्होंने इतनी भावना से कहा है हमें इनकी बात रखनी ही चाहिए आएए ना आएए आएए आपका नाच और गाना वाकई बहुत अच्छा था इंटर्टेन्मेंट के अलावा उसमें सीखने को भी बहुत कुछ था शुक्रिया आप लोग यहां तश्रीफ रखें मैं भी आता हूँ आदमी का दर्दान मालूम होता है हट समयदार भी है चुप रहे गी या नहीं खुबसूरत है इपागल तो नहीं होगी नौजवान भी है लीजी, आप खाम खार तकल्लूप कर रहे हैं, तकल्लूप का है का, ये तो घरा एक अलाकार का स्वागत है, अरे, बड़ा मजन है आपका, ये रैकेट जो टेड़ा हो गया, अब भी तो, आप भी खाये न, हाँ, आप अकली ही रहते हैं, जी अकला हूँ, इसलिए अकला ही रहता हूँ, आप खाये न, जी मैं खा रही हूँ, एक बात पूछाँ आपसे, हाँ, पूछे, आप, उस से रात मेरा पिछह क्यों कर रहे थे, उसी हरकत की माफे मागने के लिए मैंने आपको बुलाया है, बुरा नमानी, मैंने दो उस दिन आपको पागल समझा था, ठीकी समझा आपने, एक पागल ये ऐसी हरकत कर सकता है, अच्छा तो फिर आग्या दीजिए, चाय नहीं पीजेगा, कोई बात नहीं, फिर कभी पिने आएंगे, आपने ये तो बताया है, क्या आप मेरा पिछा क्यों कर रहे थे, चल आप, बताना चाहते, तु क्यों हट कर रहे है, मुगालता होगे होगे, मुगालता तो नहीं, खर छोड़ी इंग बातों को, अच्छा नमस्ते, ये पलड़ा खरीदने का है, ये बेचने का, कोई गाहे काए, तो ध्यान रखना, कितनी रद्धी हुई, ये पाच्छों सेर है, तब तो ठीक है, शे सेर के दाम दिये थे, व मकान नहीं देता था, बाहर निकाल दूगा बदमाश को, उससे बाहर निकाल दोगे, तो इससे शादी कौन करेगा, वही करेगा, वरना बंबई में रहना मुश्किल हो जाएगा, बदमाश का, भाया, ये उशा शेखर के पास बार बार क्यों आती है, ये सब तेरी गलिपी जब तुने शेखर से शादी करनी है, तो फिर क्यों नहीं रखती उसका ध्यान, अपनी भावी से पूछ, जब मुझे इससे शादी करनी थी, तो इसके घर के साम में विस्तर विछा दिया था, तब भी तो मुझे तरस आ किया था, अरे जा जा, बढ़ी आई दरस बाली, त अच्छा हो माजी, अरे उपर बैठो, नहीं माजी, मैं तो हमेशा इनी कन्मों में बैठता आया हूँ, किसी तरह एक छोटा सा बंगला बनवा लिया है, तो इसका ये मतलब तो नहीं कि आप लोगों की पराबरी करूँ, नहीं भाई, तुम तो हमारे महमान हो, उपर बैठ एक जरूरी बात कहने चलाया हूँ, कहो, माजी, कसम खाकर कहता हूँ, आस तक किसी की चुबली नहीं की, एक गुंडा मेरे घर में आबसाया, तो फिर निकाल क्यों नहीं देते उसे, आप तो आजकल के कायदे कानून जानती ही है, बदवाश ने मुझे कुछ रकम पेश की किराया नग देता है, जगला टाल जाता है, फिर वो किसी साब से गुंडा हूँ, हाँ, इस किसम के लोग जरा उंचे दरजे के गुंडे होते हैं, कौारा है, जवान है, आस पढ़ास में लड़कियां बालियां रहती है, माफ करिएगा माजी, छोटा मूँ और बड़ी बा मुझे अपनी बैटी पर पूरा भरोसा है, माँ, मेरा रैकेट कहा है, मिल ले रहा, उशारानी गरमी है, अच्छा तुमें चलता है, माजी, वैसे तो उशारानी देवी है, फिर ये सब कुछ कही है, गानी, मा, रैकेट नहीं मिलता, कहां है? कहीं बाहर तो नहीं भूलाई हो सबता है, शेखर बाबु क्या रह गया हो? शेखर बाबु कौन है बेटी? वो हमारे पडोसी है मा, राधा किशिन जी है न, उनके हां नए किराइदार आए हैं, बहुत अच्छे सुभाव के हैं बेटी, अब तु सियानी हो गई है, जो कदम भी उठाना हो, सोज समझ कर उठाना उशा देवी, नमस्ते नमस्ते, आएने शेखर बाबु मा, आप फर शेखर बाबु नमस्ते माजी जीते रहो बेटा, आओ, बैठो बैठियो ना जी उशा देवी, ये राकेट घर में भूलाई थी मैंने सोचा देता चलो लीजी, और मैंने सारा घट चान मारा बहुत अच्छा किया आप राकेट ले आए क्यों बेटा, बंबई में नए आए हो क्या काम करते हो जी दफ्तर में काम करता हूँ बंबई में तो लोग अक्सर फिल्मों में काम करने आते हैं नहीं माजी, फिल्मों को तो मैं दूर से ही नमसकार करता हूँ सरकारी नोक्री है, साड़े साथ सासौ रुपे तनखा है अपना गुजारा हो जाता है बड़ी खुशी की बात है पर मात्मा और ज्यादा दे मान जी, आप नहाली जीए, पानी रख दिया है मैंने अच्छा बेटा, मैं जराशनान करा हूँ तुम लोग बैठो बड़ी अच्छी हैं आपकी माता जी ये रैकेट थेंक यू आप बैडबिंटन खेलना जानते हैं? जी नहीं खेला क्यों जी है ना, बहुत अच्छी एक्ससाइस है कोई पार्टनर मिल जाए, तो जरूर खेला करूँगा तो खल से मेरे साथ चली है? मुझे कोई दराज नहीं आप मुझे सीख रहे हैं या मुझे सिखा रहे हैं कुछ-कुछ सीख रहा हूँ और कुछ-कुछ सिखा रहा हूँ अचाचाली? चाली? दिल में हमारे कौन समाया? खुद ही समझ लो मैं क्या बोलू किसने मुझे देवाना बनाया दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे दिवाना बनाया मेरी नजर से मिलते ही क्यूं तेरी नजर जुक जाती है मेरी नजर से मिलते ही क्यूं तेरी नजर जुक जाती है तेरे नजर से शर्मा कर कुछ कहने से रुक जाती है हम से ये कहना चाहती है क्या खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे दिवाना बनाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं देखे हमको जूम रहे हैं देखो इन नजारों को सामने जब हां सूरत तुमारे देखे कौन बहारों को ऐसी रुत का क्या है इशारा खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे देवाना बनाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं दिल में हमारे कौन समाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं किसने मुझे देवाना बनाया खुद ही समझ लो मैं क्या बोलूं उशा अब तो सोते जाकते उटते बैठते मुझे तुम्हारा ही ख्यालाता है लेकिन मैं तो तुम्हारी हूँ ही हाँ हो तो लेकिन कहा हूँ उशा तुम्हारे प्रेम ने मेरे जीवन के बहुत बड़ी कमी को पूरा कर दिया और क्या क्या कर दिया बताऊ मेरे प्यार ने तुम्हारे जीवन के बगया में फूल खिला दिये बेलों को हरा भरा कर दिया थंडी थंडी हमाय चला दिया मोर नाचने लगे तुम तो मज़ाग कर रही है, सच क्याता हूं उशा, मैं तुम्हारे बगर एक मिनट भी नहीं रसकता मुहबत हम दोनों के एक दूसरे के करीब तो ले आई है मगर अभी तक दुनिया की नजरों में हम बहुत दूर है और अब? अच्छा ये तो बताओ, मा जी से पूछा था की नहीं कह रहे थी कि बी एक एम तहन के बाद, सिर्फ चार ही तो महने है चार महने? ये चार महने तो मेरे लिए चार साल के बराबर है महबत की दुनिया का सूरत जल्दी छिपता है और जल्दी उखता है ये चार मेने तो चार दिन के तरह गुज़र जाएंगे ये शुद्रा, तुम्हें क्या कर रही हो? जान लगा रही हो तुम्हें कितनी बार मना किया है, तुम यहां मताय करो तुम मानती नहीं, लगा जारू मैं खुद लगा लगा तुम कुछ जारू लगाओगे? हाँ, लगा कुछ काम नहीं करने देते ए सुनख, क्या शादे के बाद भी तुम जारू लगाओगे? शादी, किसकी शादी? जैसे चानते ही नहीं भाईया मेरे शादी तुम से कर रहे हैं मुझ से? यह शदरा, जरा आपने भाईया को तो भेज़ दो, मुझे उनसे कुछ बात हैं करनी है शादी के बार में के? मैं तुम से शादी करू ले, हाँ? आहाँ, तुम भेज़ दो भेज़ा को कर ये शेकर वाँ, क्या होकम है? बैठे रादा किशन जी, आप जानते हैं, मैं लड़का हूँ वो तो दुनिया जानती है, मैंने लड़की कब कहा आपको? मगर आप सुनियो तो, और फिर मैं आकेला रहता हूँ इसलिए तो तुम्हे दुकेला करने की कोशिस कर रहा हूँ क्या कोशिस कर रहे हैं? आप यहाँ यह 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 को पैचान ले, तुम उसके सबहाब को पैचान लो, वो तुम्हारी अकल को जान ले, तुम उसकी अकल को जान लो मैं उसकी अकल को तो नहीं, लेकिन आपकी अकल को पैचान लो, हूँ ना अकलवन आप बिलकुल बेवकूफ हैं, आप समझते हैं, मैं आपकी बेहन से शादी कर लूँगा तो इसमें क्या बुराई है शेखर बाबू, यशोद्रा होशियार है, समसदार है, स्यामी है, हाँ यहरा जरूरत से जयारा बोल लेती है, इसलिए लोग पागल कहते हैं मैं उससे तो पागल नहीं कहता है, मगर आप जरूर पागल है, उस बेचारी को जूटी आशा में डूबो रखा है, खाम खा बेवकूब बना रखा है, जाए, जाकर अपने बेहन को अकल सिखाईए, और उसके लाएक किसी लड़के से शादी कर दीजे, इसलिए मैंने आप को बलाया था, ठीक है, अब यशोद्रा को तो भगवानी अकल सिखाएगा, पारी अकल जरूर ठिकाने कर दूँगा, मकान मालिक का वुकाबला करतो, यशोद्रा, अब शेखर के पाप जाने की कोई जरूरत ने, कितना खिलाया फिलाया, आदमी एक दम बेइमान निकला, ब बोली मार शेखर बाबु को, यहां क्या लड़कों काल पड़ा है, अगर मैं तेरी आर दिन में शादी ना कर दूँ, तो मेरा नाम रादा किसी में, मैं तो शेखर बाबु से, शेखर बाबु से, अरे धूमने वाला चाहिए, यहां एक से एक अच्छा लड़का मिलता है, अच्छा लड़का पसंद बहना तुम्हे, शाचुंदर मल पीपरी परशाद की कोठी में काम करता है, कंखा तो कम है, पर उपर की आमदनी काफी है, हां बाब की तो सब ठीक है, मगर तीन बच्चों का बाब है, तो क्या हुआ, कौन सी सौध बनके जा रही है, बीबी तो म अगवान के उपरी छोड़ दू, चलू आप, लड़की की भावी है, रादे किशन जी, कन्या को ले आईए, लड़का जरा देख ले, और फिर जट से मंगनी कर दे, हां हां, अब ही लाता हूँ, तब तक आप चाय बगेरा पीजिए, पागल हुई है क्या, लड़का देखने आया और तू रो रही है, उट, चल मेरे साथ, मैं नहीं आऊँगी, दिमाग खराब हुआ है, शाधी नहीं करेगी, क्यों नहीं करेगी, बड़े मुश्किर से लड़का तलाश किया, चल, सब इजार कर रहा है, उट, मैं नहीं आऊ पागलू, ये क्या चलना पड़ेगा, क्यों चलू, मैं नहीं आऊँगी, नहीं आऊँगी, कह दिया मैंने, अरे बाबा, मैं उसे जबान दे आया हूँ, तो मैं क्या करूँ, तीन बच्चों के बाद से मेरे शाधी कर रहे, और कोई नहीं मिला सारी दुनिया में, मुझे पल्ले बात दिया, जुप जुप करता दात, क्यों नहीं रहूंगी मैं, अरे, ये कैसा शो रहे है, मुझे तो ये शोद्रा के आवज मालूम होती है, क्या बात है, अरे लड़का मैठा, सुदेगा, क्या हूँ, बैंगा, शामलाजी को नमस्ते कर से, नहीं करूँ, बढ़ कैसे नहीं करेगी, जो मुँ में आताबक देती है, क्यों न बोलू, राधा किशन जी जरा ठेरिये, क्या सच मुझ आपके पहली शादी से तीन बच्चे हैं, जी हाँ, लेकिन स्याने हो चुके, उनको समालने में लड़की को कोई तकलीफ नहीं होगी, तकलीफ नहीं होगी क्या आप ऐसे लड़की से शादी करेंगे, जिसके पहली शादी से तिन बच्चे हो, कैसी बात करती है, मुझे क्या जुरूरत पड़ी, तो इसे भी क्या जुरूरत पड़ी आप से शादी करने की, इसका मतलब यह है किसी कवारी लड़की को बच्चे वाले आदमी से चाहती कि उसकी शादी किसे ऐसे आदमी के साथ हो, जिसके पहली बीवी से बच्चे हो, यह शुधर अभी उदर को महसूस करती है, उशा देवी मेरी समझ में नहीं आता कि आप इतनी बायत किस लिए कर रही है, इसलिए कि मैं अक लड़की हूँ, और लड़कियों के सुग आपको क्या दरूरती मेरे मामने में टांवराने की, शांत हो जाएक रादे किसन जी। लो, लो, कुछ बुरा तो नहीं कहा मैंने, नहीं, लेकिन दूसरे के मामले में दखल देनी के क्या ज़रूरती, और फिर ये तो अपनी मर्जी का सवाल है, कोई भी लड़के अपनी मर्जी से इसे शाद नहीं करेगे, फिर लड़की यही चाहती है, कि उसका होने वाला पती क क्या आप मेरे खैलों से सहमत नहीं, क्यों नहीं, मैं तो वैसी बात कर रहा था, अच्छा, अब मैं जाती हूँ, बहुत देर हो गई है, अब तुम्ही बताओ, मैं क्या करूँ, अगर मैं ये कहूँ, कि मेरे एक बच्ची है, तो वो मुझसे शादी नहीं करेगी, और अग अगर तुम्हाद है, धोका है, अगर तुम्हाद करना चाहता है, तो फिर इस रात को छुपाना ही पड़े, शादी के बाद पता चल गया तो फिर क्या होगा, होगा क्या, दो चार दिन गाल पुलाए रहेगी, फिर खामोश हो जाएगी, वो खामोश होने वाली लड़की नहीं भूशन, अरे अवरत का गुस्सा दोथ की उबाल की तरह होता है, उठा और दब गया, मुझे उसके गुस्से का डर नहीं, डर है कहीं उसके जीवन की सारी खुश्यां खत्म नहों जाए, उसकी आखों में हमेशा के लिए आसू नो बच जाए, अरे अवरत के एक अरे कुछ नहीं बख़ार हो गया है, मैंने का कुनेन की गोली ने कल लेए, मैंने मौसमी बख़ार के लिए परते पहले चाय साथल्गे है, मैं लाते हो हाँ लो खालो हाँ नहीं भावी रहने दो मैं ऐसी ठीफ हो जाऊँगा रहने की उदो खालो ना दुखार उतर जाएगा ले निगल्या निगल्या मौका आईये भी निगल्या हाँ हाँ स्रीमान जी सर्खुशी ही मैं शर्मिन्दा हूँ कि बहुत दिन से आपको खतने चार साल तक घर ना आने का मुझे अफसोस है मैं शशी का बाप हूँ फिर उसे कैसे भूल सकता हूँ मुझे उसके हमेशा याद आती रहती है शाद आपको यह पढ़कर बुरा लेगा कि मैं बगार आपसे सला मश्वरा लिए शादी कर रहा हूँ जल्दी घर आँगा शशी को प्यार आपका कौन है मिठाय वाली नहीं चाही मिठाय सां मिठाय चाही है अरे नहीं चाही है थोड़े तो लीचे सां सां क्या दिया ला मुझे मिठाय क्यों मुफ्त में मिठाय मिल रही थे और इंकार कर रहे थे क्या चल रहा है किसी को प्रेम पत्र लिखा जा रहा है नहीं वैसी मेरे एक बुस्त पढ़ लो लेकिन श्रीमान जी आपका खत मिला पढ़कर खुशी हुई मैं शर्मिंदा हूँ कि बहुत दिन से आपको खत ना लिख सका चार साल तक घर ना आने का मुझे अफसूस है मैंने सोचा किसी श्रीमती जुको खत लिक रहे थे अच्छा देली से सोमन अलवाया था माने तुम्हारे लिए भेजा है मैंने सोचा कॉलेज जाते जते देती जाओ बैठो ना नहीं देर हो जाएगी जाते नामी खत आया है लाला शेखर का होगा लो पढ़ा पर क्या लिखा है अजी और क्या लिखा होगा बस यही अच्छा हूँ तन दुरस्त हूँ जल्दी गाउं आऊंगा शशी को प्यार वगरा वगरा चार साल होगे ऐसे खत आते आते मेरा भी पिता जी को प्यार लिख देना अच्छा कुछ मूँ से तो बोलो मैं भी तो सुन क्या लिखा है शादी यही वजा थी चार साल तक यहाना आने की किसी लड़की के चक्कर में परा हुआ था शादी कर रहा है अच्छा नाना मेधी कब शादी करोगे तो हम क्या मना करके थे शादी करने को भला इसमें चुपाने की कौन सी बात थी मेरे जान एक नहीं दो शादिया करे अपनी बच्ची को ले जाए लिखा था कि यहां लग्ची के पहने का कोई इंतजाम नहीं है तो अभी तक जवाब नहीं दिया यही तो मेरा रोना है कोई परवा नहीं मैं फिर चिठ्थी लिखता हूँ बला यह भी कोई बात है बच्ची की परवा नहीं और शादी शादी याद़ बला यहाद़ लिखता है भी कि वाद़ यहाद़ दो चिए लिखता है जब बच्ची के इंतए जाया हो स्वाला दो फुष्वाहा सर्जात वादे बच्चते नवाराम अरे कहा हो जल्दी जाओर साथ के लिए चाय बना के ला जी जल्दी हाँ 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 अरे ये सब क्या है ये वेशमी साडी ये टाई और ये जूते क्या किसी की बारात आने वाली है किसी की बायरात आने वाली है, कभसे कह रही हूं, बजार चलिये, बजार चलिये, आप आते ही नहीं मैं खुद कही और खरीद कर लाई हूं यह लेजे बिल, 500 रुपय का बहुत अच्छा कीअ क्या कहा, कितने का बिल? पांसु रुपय का गब्रा क्यों गए तन्खा नहीं मिलती अरे तन्खा मिले भी तो क्या फार्दा तुम जैसी वीवी किजी को मिल जाए तो उसका तो सूपड़ा साफ हो जाए ओ माई गॉड़ वाट अबाउट माई 500 चिप्स परची भी क्या बात वी काफी कमाते हो कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमाई दूब जाती है कमाता हूं बहुत कुछ पर कमाई डूब जाती है कहो तुम कुछ भी लेकिन यहीं समझदारों का कहना है कहो तुम कुछ भी लेकिन यहीं समझदारों का कहना है क्या? लुटा देते हैं घर को मर्ग और घर बनाती है हाँ तेरी इन साडियों ने जमपरों ने मार डाला है तेरी इन साडियों ने अरे जमपरों ने मार डाला है तेरी दीवाली की खातिर मेरा निकला दिवाला है मैं कड़का हूँ मैं कड़का हूँ मैं कड़का जेब से तू सेंट कपडों में लगाती है कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमाई डूब जाती है बसें भी शहर में चलती है आते चलने तो क्या हुआ कमाई आधी बाहर और आगे घर में आती है लुटा देते हैं घर को मन और अगर बनाती है कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमाई डूब जाती है कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमाई डूब जाती है उबल जाता हो चाहे दूध चाहे रोटी जलती हो पहन कर रेसमी सा अरे मोरी सा हमोरी हमोरी सा नकर वाली नकर वाली सुनले मोरी सुनले मोरी सा सारे गामा पाधानी सा सानी धापा मागारे सा तारी तू है निपट अनारी पहने लेचमी छाली पहन कर रेसमी साडी तुम ऐसे ऐसे चलती हो तुम ऐसे ऐसे चलती हो तुम ऐसे एहे एहे मैं बाते जब सुनाता हूँ मुझे आखे दिखाती है मैं बातें जब सुनाता हूँ मुझे आँखे दिखाती है कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमाई दूब जाती है तदा तदा उडा देते हैं पैसा बाद में फिर हाथ मलते है शो बीजोना जाके कहजे हाथ मलो शो दबा के मूँ में सिगरेट आप ऐसे ऐसे चलते है मुसीबत सर पे जब आती है बीवे काम आती है लुटा देते हैं घर को मर्द और अगर बनाती है कमाता हूँ बहुत कुछ पर कमाई दूब जाती है मेरे पास दाम नहीं है अच्छा ये बात है अच्छा चलो माफ करती है तुम समझती हो मैं बहुत कंजूस हूँ और नहीं तो क्या अरे अगर मेरा बस चले तो दुनिया भर की सारी दोलत तुम पर खुर्बान कर दूँ मकर क्या करूँ फुरसत ही नहीं मिलती जा जा बड़े मजाकिया बनते हो यही तो मेरा पशली रूप है लेकिन शादी से पहने तो बहुत गंबिर रहते थे बड़े बगला भगत हो अगर बगला भगत नहोता तो तुम पकडाई में कैसे आती लो विक्या अब ये खट इस बखसे में डाल दो क्यों इसमें डाल देने से ये तुम्हारे पिताजी को पहुंच जाएगा मुझे भी इसमें डाल दो ना मैं भी पिताजी को पहुंच पहुंचाएगा पगली इसमें सिर्फ खट डाला करते हैं जब ये तुम्हारे पिताजी को मिलेगा तो वो तुम्हें लेने आएंगे अब तुम्हारी नईमा आ गई है न है डाल दो खर पोस्ट मैन प्यारे शेखर तुम्हारी शादी हो गई ये पढ़कर हम दोनों को बहुत होई हम कुम के मेले पर जाने का विचार कर रहे हैं इसलिए आकर अपने बेटी तो शेशी को ले जाओ अब उसे उसकी नई मा समाले हमारी यह एच्छा है आगे शेशीरा से खुश है कर्वारी वारी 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 यह एच्छा कर रहे हमारी जाने का विचारा फुम्हारी चार को बहुत है क्यों कैसा है आया पसंद यह सच्चा है यह जूटा जूटा मैं पूछती हूं यह सोने का है नहीं पीधल का है इसे पहन कर तो देखो सोने का है अस्मी सोने का सच बोल रहे है हरे इसमें जूट बोली के कौनसी बात है जबान कटवा दूगा अगर कभी तुमसे जूट बोला हो वह खत पढ़ा है तुम्हारी शादी होगे यह पर हम दोनों को बहुत खुशी होई हम कुम के मेले पर जाने का विचार कर रहे हैं इसलिए आकर अपनी बेटी शाशी को ले तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हारी पहले आउरत मिल चुकी है और तुम्हारे बच्ची भी है उशा मैं शादी से पहले ही कहना चाहता था मगर तुम्हारे प्यार ने मुझे खामोश कर दिया उशा मेरे प्यार ने नहीं तुम्हारे स्वारत ने तुम आपने मुझे पर जुलम किया और अब उस बच्ची पर जुलम करना चाहते हो इसलिए कि तुम यही चाहती हो तुम्हारे सीने में सौतेले पन के आग जल रही है मुझे उमीद न थी कि तुम मेरी बच्ची से इतनी नफरत करोगी मुझे तुम्हारी बच्ची से नफरत नहीं, तुम से नफरत है कोई भी सौतेली में अपने सौतेली बच्चे से नफरत नहीं करती सिर्फ बच्चे का बहाना लेकर अपने अर्मानों को लूटने वाले पती से बजला लेती है अपने सीने में जलती हुई आपसे पती को जलाती है दोशी सोतन नहीं, मर्द है, तुम हो बच बच रहने दो, मेरे बच्ची है तो क्या हुआ, क्या तकलीफ दिया उसने तुम्हें कौन से तीर मार दिया उसने तुम्हारे रहना हो रहो जाना हो चली जाओ नमस्ते उशा देवी कराया ये शोद्रा की शादी लड़का बड़ा अच्छा है तैसीलदार का हैड चप्रासी है सतर रुपए मिलते हैं और सबसे बड़ी बाती है कि लड़का कमारा है हाँ वो तो मैंने ढूंड़ा ही कवारों का खांदान है बड़ी खुश किस्मत है ये शोद्रा मुझ्दूर चाहिए हाँ हाँ ये सामान उठा कर अंदर लिया बहुत अच्छा कहें को पहले ही तुमने टैक्सी करके मेरे हफ्ता वर के बर्त का इंजाम कर दिया तो उठा हाँ उठा दूंगा माफ करो भई हाँ तो आगे बेटी मैं अभी माला को भेजने वाली थी तुमका मेला देखने चलेगी मेरे साथ हाँ मा चलूंगे तो एतनी उदास क्यों है बेटी क्या बात है मा आखर कुछ मुझे भी बोलेगी या नहीं क्या हुआ उन्होंने मेरे साथ बहुत बड़ा धोका किया है मा उनकी पहली औरत से एक बच्चा है पहली औरत से? क्या मतलब? शेखर की पहले भी शादी हो चुकी है क्या? कहां है उसकी पहली औरत? वो मर चुकी है उन्होंने आज तक ये बात मुझसे चिपाए रखी मैं नहीं जाओंगे उनके पास पगली कहीं की अब तो वही तेरा घर है वही तेरा पती चलो उठा इलहाबाद चलने की तैयारी कर वापस आने पर सब ठीक हो जाएगा ऐसी बाते ठंडे दिमाग से सोचने की हुआ करती है चलो उठो इतना चोटा दिन नहीं करते चलो उठो मा चलो मंदिर होते चले हाँ ठीक है अरे अब बाहर तो निकलो अरे शशी कहां गई शशी अभी तो यहां थी हाँ हाँ शशी कहां चली गई कहां चली गई भीडवे शशी शशी कहां चली माटी कहे कुमार से तू क्या रों दे मुहे एक दिन ऐसा आएगा मैरो दूमी तो हे हरी ओम हरी ओम हरी ओम माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना दो दिन के जग के मेले में आज रहे कल जाना माटी में मिल जाना रे भाई माटी में मिल जाना रे भाई लेलो लेलो ये मेरी कंठी माला मेरी माला में छिप जाए सब गडबर गोटाला शेर साब को मिले शिठानी और लल्ली को लाला ओ बाबू टोपी वाला ओ भैया पगडी वाला वही सुखी है जिसने प्यारे तेरा मन का दाना माटी में मिल जाना दे भाई माटी में मिल जाना माटी में मिल जाना दे भाई माटी में मिल जाना मेरा पान बनारस वाला हलका कत्वा जूना ए जी हलका कत्वा जूना जिसने खाली एक गिलोरी छैला बन गय दूना ए जी छैला बन गय दूना सौफ सौपारी खुश्बू ठंडक काला पीला चूना मोभा माडवा मगई बनारस बंगला देशी पूना बाती बाती के लोग लगाते तेरा नया पुराना माटी में मिल जाना रिभाई, माटी में मिल जाना चले आओ, चले आओ, चले आओ, चक्के वाले चले आओ, रुके वाले चले आओ, पैसे वाले चले आओ मेरी प्यारी दोकान सबसे न्यारी दोकान देखो देखो नाच रहा है ये अलबेला बंदर जाने किसी का धीव समाया कटपुतली के अंदर नाचे राजा ओई नाचे रानी ओई नाचे मस्त कल अंदर नचा रहा है नचाने वाला सबको ना चलवाना माटी में मिल जाना रिवाई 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 मातिने यह दिले जाना माति वारी झाल बला ज Right माति भी पारी घर जाना मामू जी नाम श०्शी है उम्रा करीब पांच साल की रंग रंग गोड़ा है मेरी मच्ची का शलवार और कमीज पहने है अर उपर तो सूइटर और कोई खास निशानी जी हाँ, गले में सुनने का लोकिट है रिपोर्ट तो मैंने लिख लिए, जैसे आप गुम्शुदा बच्चों के केम्पे में देख लिए आपको लास्ट चिल ले इन केम्पे ले जाओ आईए मेरे साथ पोली स्टेशन, येस, जरह फांच नमर फाइदा इन में तो नहीं है क्या नाम है तुम्हारा बेटी? शर्शी और तुम्हारे पिता जी का? मुझे नहीं मालूम हो, बंबई में है तो फिर तुम किस के साथ आईओ? ना, ना, नाने के साथ मैं नानी के पाज जाओंगे बेटी, पुलिस में इतला देदे हैं चाहिए बिचारे ढून रहे होंगे देखा मा, कितने लापरवा हैं ये लोग बच्ची के गले में सोने का लॉकेट डाल दिया मा, ये तो उनके बच्ची है अरे, शेखर के बच्ची है कितनी अच्ची है, कितनी भूली बच्ची है शेखर के बच्ची है नानी के पाज जाओंगी मानी के पाज जाओंगी मैं तुझे नानी के पाज ले जाओंगी मेरी बच्ची हम तो पहले ही शेशी को साथ ले जाने से डरते थे कितनी राह देखी तुम्हारी जब तुम ना आये तो हमने सोचा इस बिचारी को के लिए कहा छोड़ जाए क्या करे बेटा सारा मेला चान माई पलीस में रपट लिगाई मगर उसके कही पता नहीं चला नमालम किस के हाथ लगी कहा गई बुकी होगी या प्यासी भगवान चाल शेशी जिद नहीं क्या करते बेटी लो थोड़ा सा खा लो नहीं में नानी के हाथ से खाऊंगी मेरे हाथ से नहीं खाएगी नहीं पिर मैं तरी मा भी नहीं बनुगी जा नहीं करती क्यों मुझसे नाराज हो गई जो मैं तुमसे बात नहीं करती अच्छा बाबा मैं तुमसे बात करूंगी लो अब थोड़ा खाना खालो फिर नानी को बलाऊंगी हाँ नाना को भी हाँ हाँ नाना को भी नानी को भी दोनों को बुलाऊंगी हाँ खाना खालो अब सुनो बेटा खाना खाने के बाद थोड़ा सा सोना अच्छा होता है चलो अब सोजा तुम गाना गाओ मैं सोती हूँ अच्छा वा मैं गाना गाति हूं हाँ, चलो सोजा ab क्या हो गया ये नहीं गाना फिर कौन सा? जो नानी गाती ही, ओ गाना मुझे नहीं आता ही, ओ गाना आता ही क्या है तुम्हे? अच्छा, कौन सा गाना गाती थी, नानी? बताओं पहर्णे आपफ़ सौ फिर बताओंगे है, लो मैं सुजाती है सोजा मेरी नने मुली सुजा री सुजा, सुजा अच्या बबा अप मेरी निन पूरी हो गई अब तुम सुजा वहन जी, नीचे शेख बाबु आए आपसे मिलने देखो, तुम ज़रा शेशी के पास बैठना और थोड़ी दर के बद चाय ले आना उशा, जिस बच्चे की वज़े से मुझ में और तुम में जगड़ा हुआ, वह बच्चा कुम के मेले में खो गया भगवान जाने जिन्दा है या मर गया, मेरे आप कोई बच्चा नहीं मुनासिब समझो, तु घर वापस चलो मैं अपनी गलती को कुबूल करता हूँ, मुझे माफ कर दो इनसान ही से गलती हुआ करती है, और इनसान ही माफ करता है मैं भी आपसे माफी चाहती हूँ तुम ठीक ही जगड रही थी उशा, तुमने कोई गलती नहीं की मैंने भी गलती की है, बच्चन दीजिए कि आप मुझे माफ कर देंगे मैं बच्चन देता हूँ मैंने दुनिया से आपसे एक रास को च्पाया रखा लेकिन अभी इस रास का च्पाना नमुम्किन हो गया है कैसा रास? मेरे भी एक बच्चा है तुम्हारे बच्चा है? हाँ, मेरे पहले शादी से एक बच्चा है तो तुम्हारे पहले भी शादी हो चुकी है? हाँ, वो मेरे गले में बच्चा है तुमने मुझे पहले क्यों नहीं कहा? इसलिए कि फिर आप मुस्से शादी नहीं करते हैं तो फिर किस बिना पर तुम मुस्से जगड रहे थी? क्या अधिकार था तुम्हें यह कहने का? कि कमारी लड़के को बच्चे वाले आदमें से शादी नहीं कहनी चाहिए इनसान ही से गलती हुआ करती है मैं अपने गलती को बूल करती हूँ आप अभी अभी कह रहते कि इनसाने गलती करता है और इनसाने मौफ करता है मुझे मौफ कर दीजी माफ कर दिया मैंने मा को आजाने दीजी मैं भी चलती हूँ आपके साथ मा आए बेटी तब तक आप चाय पी लिजे मैं तयारी कर दो हूँ मा तु काम गई थी तेरे पिता जाए है न चलो अब हम घर जाएंगे पिता जी अब तेरे लिए मिठाई लाएंगे खिलोने लाएंगे चलो चलो कपड़े बदल लो मा मेरे पिता जी कैसे है बिल्कुल तेरे जैसे तेरे जैसा मू तेरे जैसे नाख तेरे जैसे बड़ी बड़ी आखे चलो चलो जन्दी कपड़ी बदल लो बेहन जी शेखर बबु चले गए चाय भी नहीं पी चले गए मुझे घर मालूम है उशा ये क्या कर रही है मा वो मुझे लेने आये थी मैं जा रही हूँ क्या कहा शेखर आया था ए भगवान तुरा लाख लाख शुकर है बेटी पुरानी बातों को भूल कर इस मासूम बच्ची को सीने से लगा और अपनी गिरिस्ती को संभाद जो कुछ होना था तू अपने पिता जी के पाथ जाएगी मैं और मा दोनों जाएगी अपने पिता जी को नमस्ते कैसे करेगी एश हबाश ऐसे करेगी यह देख यह है तेरे पिताजी नमस्ते कर बेटा नमस्ते पिताजी ऐसे क्या जिल्दी थी अकेले ही चले आए शायद मेरे साथ आने में शरम लगती होगी न देखिए अगर लोग पूछेंगे तो मैं इसे आपकी पहली बीबी की बच्ची कहूँगे शायद उसका नाम शेशी था न मैं इसे भी शेशी कहकर पुकारा करूँगी देख आसे तेरा नाम शेशी है क्या है तेरा नाम बेटा शेशी मेरी प्यारी बेटी शेशी तुम चाय भी नहीं पी कर आए लो तुम शेशी को संबालो मैं तुम्हारे लिए चाय बनाती हूँ पता जी लो मैं प्यार्ण जी हां मैं हाई और प्यात्ताशलियतना से पार, तुछय दाल शां। क्या देख रही है? तुमारी नाक मा कहती थी, तुमारी नाक मेरी जैसी है…. तुमारी नाक तो बहुत बढ़ी है मेरी नाक तो घट गए का कर गए यह सरे ने कैसा है तु जाते हैं मैं यह जा रहे हो चाहे पीकर जाना अभी तैयर हूजाएगी मुझे नहीं चाहिए और खाना? अभी नहीं पूख लगेगे, तरो रहेगे, मांगेगे केभी बच्चा, तुने चुपाया, उसने भी चुपाया शेखर मेरी राय तो यह है कि अब इस गवड़ गोटाले को चुपा ही रहना नहीं भूशन, यह मुझे से नहीं सहा जाएगा, क्या नहीं सहा जाएगा? मां शेखर बाबू, मान गया, मान गया आपको मुझे तो उशा देवी ने कल ही बताया, कि सखी आपकी बच्ची है खुल मिर्के जोकी उशा देवी की आखों मी बड़ा चालाग समसी थी अपने आपको शेखर बाबू, आपका भी जवाब नहीं है चार साल की बच्ची को अंडरग्राउंड कर दे राधा बूशन जी बड़े अफसोस की बात है आप मदाप उड़ा रहे हैं और इस बेचारे घर में लडाई मची हुई है बूशन जी, अब इनके घर में तो लडाई मचने की बज़े है पर मेरे घर में तो बगैर बज़े ही लडाई मच गई यशोद्रा की भावी ने रात भर सोने नहीं दिया अब शादी के दस साल बाद मुझसे पूस्ती है कि तुम्हारे तो कोई बच्चा नहीं शादी से पहले का और कुछ कहना है बस और क्या कहना है भगवान उमर लगाये आपकी बच्ची को बड़ी प्यारी बच्ची है और कुछ अभी तो फेरी पर जा रहा हूँ फिर घर आकर इत्मिनान से बातें करेंगा अच्छा नमस्तु नमस्तु ये बड़ी अकलमंदी की उशा ने उस बच्ची को तेरी बच्ची कह दिया अब मेरा कहा मान तू भी आज से उसे अपनी बच्ची कहा कर समझा अच्छा मैं जाता हूँ हाँ पिताजी में बंदूझ चलाती हूँ तुम मर जाओ है क्या खाती है अरे तुम ख़ळे हो मर नहीं तुमर अन्दर जाकर औरू पिताजी मार गया पिताजी मार गया ऐसा निकाए करते कहीं छोडोट तुमी ऐं उठाना यह क्या हो गया शेशी बच्ची राम ज़रा जन्दी चपाती लो पुचाई इसका ख्याल है पेड से बांदो इसके एक नवैला आर उस दिन कहते थे मेरे सिने में सौतेलेपन के आग जुली है अब शायद तुम्हारे सिने में बारिश हो रही है सौतेलेपन की लो मैं इसका जूटा खाऊं धरम थोड़ी बिगर जाता है इसका जूटा खाने से आईए और पुरसे देती हूं मुझे नहीं चाहिए खिलाओ इसे ही मैं इसे खिला ही रही हूं आप भी आईए और शांती से खाना खालीजे मुझे नहीं खाना है आपकी इच्छा खाईए न खाईए मैं इसे तो घर से नहीं निकाल सकती माँ आईए बेटे जड़ा ये चादर बिछा लेना इसे अपने पास भी ठालीजे मैं अपी दूद गरम करके आते हूं यहां बैठना है पिताजी के पास पिताजी खबरदार जो मुझे पिताजी कहा तो कहाँगी पिताजी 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 चुब चुब पिताजी बश्य час बड़ी शहसान है उना बड़े खुश नजर आरहे हैं बाप भी चुश बगियाज आज तू शचय के अपने पास लागए रख फ plants यहां नहीं तू ही अपने सीने से लगा कर रखो इसे मैं तू इसे सीने से लगा कर रखूंगी मगर तुम्हारे कौन से कांटे चुभो देती है तीर मार देती है चलो शेशी तुम मेरे साथ चलो सब्सक्राइब přेया सच्छाइब कर कि प्यादो up कि युद्ध की अधित ग्रफिस Quindi कितनी हसी है देख ले खुझड़ी चमन के ये कली मेरे चमन में आखिनी तेरे चमन के ये कली चाहते हूं ऐसे तु भी इसको प्यार कर मुझ पे एतभार कर जिन्दगे हसीन है ये जिन्दगे से प्यार कर मैं हो तेरे जिन्दगे मुझ पे एतभार कर तू तो मेरे साजन के एक छोटी से तक्दिर है तू आखां के रोशनी तू मेरे तक्दिर है प्रीक मेरे बार बार कहते है पुकार कर मुझ पे एतबार कर मुझ पे एतबार कर जिन्दगे हसीन है ये जिन्दगे हसीन है जिन्दगे से प्यार कर मैं हू तेरी जिन्दगे मुझ पे एतबार कर मुझ पे एतबार कर मैंने तुम्हारे प्यार को आज आजमा लिया असके एक राज को सीने में छिपा लिया ना गले लगास के मैंने गले लगा लिया मेरी जीत हो गई आज तुमसे हार कर मुझे कर मुझे एकला कर जिनदगे हसीन है ये जिनदगे से प्यार कर मै हूँ तेरी जिनदगे मुझे एकला कर कुछ पे एक बार कर, जिंदगे दस्धीन है ये जिंदगे तुम्हारी ओलाद है, तुम नी इसके बाप हो उशा मैं बहुर बर्दास्ट नहीं कर सकता, ये यहाँ नहीं रहेगी लेज़ाएएं थे ये भी ये रहेगी और मैं भी ये डूउँगी शादी किये आपने मुछसे शादी नहीं, बेवकूफी की है, अपने सुक की बरबादी की है, इसे यहां से ले जाओ, नहीं तो तुम्हें भी जाना पड़ेगा इसके साथ हम दोनों यहीं रहेंगे मैं इसका गला खोड़ दूगा, ले जाओ इसे मेरे घर से यह मेरा भी घर है, मेरा भी अधिकार है इस घर पे अधिकार, तुम जैसी नीच औरत का, कुल्टा का खबरदार जो कुल्टा का हम मुझे कुल्टा नहीं तो और क्या, दूसरे का पाप मेरे घर में छुपाना चाहती हो तुम भी अपना पाप मेरे सर पर थोपना चाहते थे अपनी पहले और की बच्ची मेरे गले डालना चाहते थे अगर मैं कुल्टा हूँ तो तुम पर था मा, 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 उसे कहा छोड़े जाती हूँ मा, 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 तुम यह क्या गरी, मारूगा, चुप, निकल यह, निकल यह, जा, निकल यह, जा आपने मा के साथ मा, मा, मुप, यह, जा, जा, यह, जा, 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 निकल या हाँ । तूजर उजर कर दो ओर फिड़िड़ कर दो सहीं!! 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 उशा, उशा, कहाँ शषी, कहाँ मेरे बसी, उशा ये तुमने क्या किया, बड़ा जूलम क्या तुमने उशा मुद पर, तुमने मेरा इतना सक्तिम तान क्यों लिया, ये तुम क्या कह रहे हो, मैं तुछ से घर छोड़ कर आई थी, तुम उसे छोड़ाए थी, लेकिन मैंने उसे मारकर घर चे भाहा निकाल दिया था मेरे धिमाग पर भूच उसवार हो गया था यहानी आई क्या? नहीं तो फिर कहां गई? ठैरा, फिर कहां तो उशा, तुम इधर जाओ, मौधर देखता हूँ जाओ, खिर जाओ नहीं मिली? नहीं, बूदा तुनी है, कहां चरीगे? बुर आई, शाशी, शाशी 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 शजर्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष। आदे जहां से थाुट.... इसका यह बच्छा? शची.. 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 मुझे थख़दो.. शची.. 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 जैंता तरजजपा, पालादीं, ज Wrap guys! काईशी पादी एक वादी एक with all दयारूणक। है एक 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 काईशी? बाभी जि बच्ची तो यहाँ है, काहाँ है, यह रहे रहे जीठी, मेरी बेची, शेची, शेची, चाहे है शेची, चलो पनी पॉज़े है अउशा, उशा, उशा, सची जिन्दा उशा मैरी बेती पेती भाई मारने वाले से भचाने वाला ज्याधा बलवान मुझे माफ करदू उशा, मैंने तुम्हारे मुझar भपन मारा है तुमने कोई नई बात नहीं कि, बहुत से लोग मारते हैं उरतों को, मगर अफ्रोफी इस्वाब का है, क्या औरत का बेहादी, फिर भी खामोश रहता है, सब कुछ भूल जाता है, मैं शर्मिनदा हूं उशा, मगर तुमने जो थपड मुझे मारा है, उसे मैं कभी नहीं बू सेशलिक